अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और मैं आपको उर्दू पढ़ाती हूँ। तो बच्चों, आज हम शुरू करेंगे एक नया सबक जिसका नाम है Major Aziz Bhatti Saheed, जो कि आपकी किताब का सबक नंबर 24 है। तो चलें बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ और देखते हैं हमने आज क्या पढ़ना है। तो बच्चों, हम आज पढ़ेंगे आपकी किताब का सबक नंबर 24 जिसका नाम है Major Aziz Bhatti Saheed। बच्चों, सबसे पहले मुझे बताएं शहीद किसे कहते हैं? बिल्कुल ठीक, जो अल्लाह की राह में लड़ते हुए अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए अपनी जान निछावर कर देता है, यानी कि अपनी जान कुर्बान कर देता है। बिल्कुल इसी तरह जैसे Major Aziz Bhatti Saheed ने अपनी जान इस प्यारे वतन को बचाने के लिए कुर्बान कर दी। बच्चों, आपके सबक के कुछ अहम नकात हैं जिनके बारे में हम पहले बात करेंगे, फिर बढ़ेंगे अपने सबक की तरफ। तो चलें उनको देखते हैं। निशान हैदर। बच्चों, निशान हैदर वो तमगा या वो एजाज़ है जो बहुत बहादुर लोगों को मिलता है, जो अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए जाम शहादत नोश करते हैं। पाकिस्तान में और भी बहुत से तमग़े हैं, जुर्रत, तमगा इम्तियाज़, लेकिन निशान हैदर सबसे बढ़ के है। आगे बढ़ते हैं। 6 सितंबर 1965। बच्चों, ये वो अजीम दिन है जिसकी याद में हम योम दिफा मनाते हैं, यानी कि एक ऐसी लड़ाई लड़ी गई थी, एक ऐसी जंग लड़ी गई थी जो भारत और पाकिस्तान के दरमियान थी और जिसको जीता हम लोगों ने था अपने इत्तफाक से और अपनी बहादुरी से। हमारी मुसल्लह अफवाज ने हर दम कोशां रह के हमें वो जंग जितवाई थी और हमने उनकी भरपूर मदद की थी। बच्चों, ये सारी कहानी आपने अपने बड़े बूढ़ों से भी सुनी होगी, अम्मी से, अब्बू से, दादा से, दादी से, सबसे सुनी होगी, क्योंकि ये पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ी लड़ी जाने वाली जंग है जो कि हम जीत गए थे। और बच्चों, आपको पता है ये 17 दिन जारी रही थी। तो बच्चों, इस जंग में किसने जाम शहादत नोश किया था? Major Aziz Bhatti ने। वो शहीद हुए थे एक महाज पे लड़ते हुए जिसका नाम था बरकी। वो बरकी के महाज पे लड़ते हुए शहीद हो गए थे, लेकिन उन्होंने दुश्मन को पसपा कर दिया था। अब आगे देखते हैं जाम शहादत नोश करना। बच्चों, सिर्फ एक शहीद तो नहीं है, हमारे बहुत सारे शोहदा हैं मुल्क को हासिल करने के लिए जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानियां दी, मुल्क को बचाने के लिए जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानियां दी, उन सब ने क्या किया? उन्होंने जाम शहादत नोश किया। और बच्चों, शहीद कभी नहीं मरता, शहीद हमेशा जिंदा रहता है और अल्लाह के यहाँ वो अपना रिज़्क पाता है। तो बच्चों, ये तो मैंने आपको थोड़ी सी कहानी सुनाई 6 सितंबर 1965 के हवाले से। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इस सबक के मुश्किल अल्फाज और मायने को, ताकि जब आप सबक पढ़ें तो आपको ज़रा भी मुश्किल पेश ना आए।
तो बच्चों, मैंने आपके सबक से चुने हैं कुछ मुश्किल अल्फाज जिनके हम मायनी पढ़ेंगे, ताकि जब आप सबक पढ़ें तो आपको बिल्कुल भी मुश्किल पेश ना आए और आपको बहुत मज़ा आए। तो चलें इन अल्फाज को देखते हैं और इनके मायनी पढ़ते हैं। झटपट। बच्चों, झटपट का क्या मतलब होता है? फ़ौरन, यानी अम्मी आपको कोई काम दे और अगर आप वो फ़ौरन से कर लें तो आपने वो काम झटपट कर लिया। अब बढ़ते हैं अगले लफ्ज़ की तरफ। शिकस्त देना, हराना। तो बच्चों, 6 सितंबर 1965 को क्या हुआ था? पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी थी, यानी कि हरा दिया था। अगला लफ्ज़ है जान पर खेल कर, यानी कि जान की परवाह किए बगैर। हमारे तमाम मुसल्लह अफवाज के फौजियों ने, जवानों ने, जियालों ने क्या किया था बच्चों? अपनी जान पर खेल के हमारे मुल्क की हिफाजत की थी। अगला लफ्ज़ है अज़ाइम, मतलब इरादे। भारत के क्या अज़ाइम थे? कि पाकिस्तान को फतह कर लेंगे और वहाँ पे अपनी हुक्मरानी करेंगे। तो ये उनके गंदे अज़ाइम थे, यानी नापाक अज़ाइम, नापाक इरादे। बच्चों, अगला लफ्ज़ है बाकी मांदा, मतलब बचा हुआ। जो चीज़ें बच जाती हैं, जो लोग पीछे बच जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? बाकी मांदा। अगला लफ्ज़ है पसपा करना, मतलब हराना। शिकस्त देना, पसपा करना, हराना एक ही मायने रखते हैं। ठीक हो गया, आगे बढ़ते हैं। ताबड़तोड़, मतलब बेशुमार, बिना रुके। जब Major Aziz Bhatti Saheed ने बरकी के महाज पे जब दुश्मन पे ताबड़तोड़ हमले किए थे तो वो पसपा हो गया था। ताबड़तोड़ यानी बिना रुके मुसलसल हमले किए थे तो दुश्मन वहां पे पसपा हुआ था, मतलब हार गया था। अब आगे बढ़ते हैं। डटे रहना, मतलब कायम रहना। बच्चों, 1965 की जंग में हर मुसलमान, हर पाकिस्तानी अपने अपने महाज पे डटा रहा था। अगर हम अपने महाज छोड़ देते तो आज दुश्मन हम पे हुक्मरान होते। अगला लफ्ज़ है जान हथेली पर रखना, जान कुर्बान करने को तैयार। बच्चों, हमारी अफवाज के सारे फौजी, जियाले, जवान सब अपनी जान हथेली पर रख के सरहदों पर हमारी हिफाजत करते हैं, ताकि हम पे कोई भी दुश्मन मैली नज़र से देख भी ना सके। अगला लफ्ज़ है जान कुर्बान करना, जान लुटा देना। बच्चों, जान कुर्बान करना, जान हथेली पे रखना, जान निछावर करना, इन सब का एक ही मतलब है कि अपनी जान की परवाह किए बिना दूसरों को बचाना। आगे बढ़ते हैं। मिसाल जुर्रत, मतलब जुर्रत की मिसाल। तो Major Aziz Bhatti Saheed हमारे लिए क्या है? मिसाल जुर्रत, यानी उन्होंने जिस जुर्रत से दुश्मन का मुकाबला किया वो एक मिसाल है। आगे बढ़े। नुमाया, मतलब मुनफरिद, साफ, किसी भी चीज़ का बाकी चीज़ों से अलग नज़र आना नुमाया कहलाता है। अगला लफ्ज़ है हिदायत देना, मतलब हुक्म देना। बच्चों, अगला लफ्ज़ देखें, सख्त नुकसान, बहुत ज़्यादा नुकसान।
यानी किसी चीज़ में आपका बहुत ज़्यादा घाटा हो जाए, नुकसान हो जाए। अगला लफ्ज़ है शहीद होना। बच्चों, शहीद होने का मतलब बहुत वसी है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे जो मायनी है वो पढ़ती हूँ। अल्लाह की राह में कुर्बान होना, अल्लाह की खातिर कुर्बान होना, अल्लाह की राह में कुर्बान होना, अपने दीन की खातिर कुर्बान होना और अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए कुर्बान होना शहीद कहलाता है। दिफा करना मतलब हिफाजत करना। हमारी अफवाज हमारे लिए क्या करती हैं? हमारी हिफाजत करती हैं और सरहदों पे हमारा दिफा करती हैं। तो चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आपके हिस्सा मश्क को और देखते हैं उसमें कौन से सवालात हैं जिनके हमने जवाब तहरीर करने हैं। तो बच्चों बढ़ते हैं अपने हिस्सा मश्क की तरफ। हमारा पहला सवाल है, मुनासिब अल्फाज लगाकर खाली जगह पुर करें। यानी हमें कुछ जुमले दिए गए हैं जिनमें कुछ जगह खाली हैं, हमने उन्हें मुनासिब अल्फाज लगा के पुर करना है। तो हम बढ़ते हैं खाली जगह में दिए गए जुमलों की तरफ। भारत ने डैश उन्नीस सौ पैंसठ को पाकिस्तान पर हमला किया। आपको तारीख याद है? सन तो लिखा हुआ है, तारीख क्या थी? बिल्कुल ठीक, छह सितंबर। तो हम इसको यहाँ लिख देंगे, छह सितंबर। बच्चों सितंबर का महीना था और छह तारीख थी। ठीक हो गया। अगला जुमला देखते हैं। Major Aziz Bhatti Saheed ने डैश सेक्टर में अपनी कंपनी की कमान की। कौन सा सेक्टर था बच्चों? बिल्कुल ठीक, बरकी। उन्होंने अपनी कंपनी की कमान बरकी सेक्टर पे की थी। ठीक हो गया। चलें आगे बढ़ते हैं, अगला जुमला पढ़ते हैं। Major Aziz Bhatti Saheed डैश का गोला लगने से शहीद हुए। बच्चों किस चीज़ का गोला लगा था तो उन्होंने जाम शहादत नोश किया था? टैंक का गोला। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? टैंक। ठीक हो गया बच्चों, आप मेरे साथ साथ अपनी खाली जगह पुर करते जाएं। अब अगला जुमला पढ़ते हैं। Major Aziz Bhatti Saheed ने डैश हासिल किया। बच्चों कौन सा तमगा हासिल किया था? बिल्कुल ठीक, निशान हैदर। तो हम इसको यहाँ लिख लेंगे, निशान हैदर। ठीक हो गया बच्चों। अगर आपने सबक पढ़ा हो तो खाली जगह पुर करना कोई मुश्किल काम नहीं, आपको सारे जुमले अच्छे से याद होते हैं। अब बढ़ते हैं अपने मश्क के अगले हिस्से की तरफ। बच्चों मश्क के अगले हिस्से में हमें दिए गए हैं कुछ अल्फाज जिनके हमने बनाने हैं जुमले। तो चलें पहला लफ्ज़ पढ़ते हैं, बेखौफ। बेखौफ का मतलब होता है बिल्कुल भी डर ना लगना, किसी चीज़ का डर ना होना। अब जुमला पढ़ते हैं, अल्लाह की राह में बेखौफ लड़ना एक सच्चे मुसलमान की निशानी है। क्योंकि अल्लाह की राह में लड़ते हुए आप शहीद हों तो आप अल्लाह के यहाँ एक बहुत मखसूस मुकाम पाते हैं, तो फिर उसमें खौफ की तो गुंजाइश ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला लफ्ज़ है बहादुर। बहादुर किसे कहते हैं? जिसको डर नहीं लगता, जो बहादुर होता है।
पाकिस्तानी कौम एक बहादुर कौम है। आप बहादुर हैं? बिल्कुल, हम सब बहादुर हैं। तो पाकिस्तानी कौम एक बहादुर कौम है। आगे बढ़ते हैं बच्चों। दिफा। दिफा का क्या मतलब था? हिफाजत करना। तो जुमला क्या बना? हमें अपनी जान पर खेल कर अपने मुल्क का दिफा करना है, यानी हमें अपनी जान की परवाह किए बगैर अपने मुल्क की हिफाजत करनी है। चलें अगला लफ्ज़ देखते हैं, निछावर। बच्चों, निछावर का क्या मतलब होता है? कुर्बान कर देना, दे देना। अब इसका जुमला देखते हैं, हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज अपने वतन पर जान निछावर करने के लिए हर लम्हा तैयार हैं, यानी हमारी सरहदों पर मौजूद अफवाज पाकिस्तान हर वक्त तैयार हैं कि कब वो अपनी जान निछावर करें और अपने मुल्क की हिफाजत करने में कामयाब हों। तो बच्चों, ये तो था आपका सबक Major Aziz Bhatti Saheed के बारे में। सबक को आपने मुकम्मल तौर पर पढ़ना है, इसीलिए मैंने आपको अल्फाज और मायनी पढ़ाए हैं। बच्चों, आपका मश्क का हिस्सा भी मुकम्मल हो गया है। आपके सबक के आखिर में एक सरगर्मी दी गई है। आपने Major Aziz Bhatti Saheed की एक तस्वीर बनानी है और कमरा जमात में आवेज़ां करनी है। तो बच्चों, ये सरगर्मी आपने खुद से हल करनी है। मुझे दें इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले लेक्चर में फिर हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।